नमस्कार दोस्तों, जॉब्स एंड career में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज मैं डिस्कशन करूंगा CBI से आया हुआ एक रिक्वायरमेंट के बारे में। तो सेंट्रल जो ब्यूरोज ऑफ इन्वेस्टिगेशन है उस डिपार्टमेंट से रिक्वायरमेंट आया है। तो इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट से जब रिक्वायरमेंट आते हैं तो हमेशा आपको एक चीज़ को याद रखना है, यहाँ पे वैकेंसीज बहुत कम होते हैं, उसके हिसाब से आपको अप्लाई करना है, आपको क्वालिफिकेशन को चेकआउट करके अप्लाई करना है। तो चलो पूरा डिटेल्स में आपके साथ डिस्कशन करूंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। तो सबसे पहले मैं ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। ऑफिशियल वेबसाइट से एक रिक्वायरमेंट आया है, नोटिफिकेशन आया है, जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आप देख सकते हैं टोटली जो जॉब है, आप यहाँ पे देख सकते हैं लिमिटेड डिपार्टमेंट जो मतलब कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन है for the promotion of the MTS, मतलब मल्टीटास्किंग स्टाफ एंड साथ ही साथ LDC lower division clerk in CBI के ऊपर। तो CBI के ऊपर आपको जॉब ऑफर किया जा रहा है दो अलग अलग कैटेगरीज के हिसाब से, MTS और LDCA के ऊपर, मतलब लोअर डिवीजन क्लार्क के ऊपर। तो बेसिकली कंपनी बता रहे कि सॉरी गवर्नमेंट बता रहे कि ये जो जॉब है इसके डिपार्टमेंटल जो जॉब है इसके लिए आपको MTS उसके साथ साथ जो LT मतलब LDC है उसके लिए कुल मिलाकर 25 वैकेंसीज है, जहाँ पे जनरल के लिए 15, SC के लिए 7, ST के लिए 3 वैकेंसीज है। तो लोअर डिवीजन क्लार्क के लिए जो मतलब यहाँ पे डेटा रखा गया है उस डेटा को डिटेल्स यहाँ पे आपको दिखाऊंगा मैं। सबसे पहले चलो आपको लेंथ एंड सर्विसेज के बारे में बात कर लेता हूँ। तो लेंथ एंड सर्विसेज के बारे में बात करूँ तो कैंडिडेट का जो डेटा अपडेट दिया गया है उस हिसाब से आपको जो पेस किया जाएगा, मतलब आपको जो सैलरीज दिया जाएगा, बैंड लेवल 1 का सैलरीज दिया जाएगा, जो 5200 से लेकर 20,200 तक आपको सैलरी मिलेगा और उसके साथ साथ ग्रेड पे आपको 1800 रुपीज़ मिलेगा। तो वो कौन सा पोस्ट के लिए, rank of MTC multitasking staff के लिए, और वो भी CBI के। और नेक्स्ट जो पोस्ट है उसके लिए जो यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है, आप देखेंगे सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख लीजिए। इस पोस्ट के जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए मास्ट भी 12 पास होना चाहिए, और वो भी कोई भी बोर्ड से, कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। और इसके लिए आपको एज लिमिट मोर देन 45 से नीचे होना चाहिए, 45 सालों के नीचे होना चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। तो इसके लिए जो एग्जामिनेशन देना होगा, देखिए शॉर्ट इजी क्वेश्चन रहेगा और वो भी 100 मार्क्स का, और 1.5 घंटा का आपका एग्जामिनेशन देना होगा। और नेक्स्ट जो एग्जामिनेशन है वो लैंग्वेज के ऊपर, general English and general Hindi के ऊपर और जनरल नॉलेज के ऊपर। यहाँ पे 50-50 का क्वेश्चन का टोटल 100 मार्क्स का एग्जाम होगा 2 घंटे के लिए। तो उसके बाद आपको कुछ मतलब सिलेबस वाइज एग्जामिनेशन जो दिया गया है उसको आप देख सकते हैं। शॉर्ट ईजी के ऊपर 1 easy of 400 to 500 word be written of any services specified subject. तो आपको जो लॉन्ग एग्जामिनेशन देना होगा, सॉरी शॉर्ट जो एसे टाइप लिखना होगा उसके लिए 400 से 500 WORD का कोई भी टॉपिक के ऊपर आपको एसे लिखना होगा। और पेपर 2 के लिए आपको जो लैंग्वेज इंग्लिश और जनरल दिया गया है उसके लिए आपको टोटली जो ग्रामर है इंग्लिश का, कॉम्प्रिहेंशन है, उसके साथ साथ जो कुछ इस तरीके से जो एग्जामिनेशन है उसको देना होगा। जनरल नॉलेज के लिए आपको जनरल नॉलेज के ऊपर आपको एग्जामिनेशन देना होगा। तो पूरा डिटेल्स मैं आपके साथ डिस्कशन कर रहा हूँ क्योंकि आपको भी पता चले कि आप जब जिस JOB के लिए अप्लाई करेंगे तो उसके लिए कौन सा क्वालिटी एंड क्वालिफिकेशन चाहिए। तो देखिए जो मार्क्स है, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए 20 मार्क्स एंड वेरी गुड के लिए 16 मार्क्स एंड गुड्स के लिए 12 मार्क्स। तो मार्क्स कुछ कैटेगरीज के डिवाइड किया गया है। अगर यहाँ पे मार्क्स आपको जितना मिलेगा उस हिसाब से आपको सिलेक्शन भी किया जाएगा। तो पूरा डिटेल्स देखने के बाद आपको नीचे एक फॉर्म मिलेगा, इस फॉर्म को आपको फिलअप करना है। इस फॉर्म को फिलअप करने के बाद आपको भेजना होगा। तो I hope video में जानकारी आपको मिल चुके हैं। इस डिटेल्स के जानकारी, नोटिफिकेशन के जानकारी मैं आपको लिंक दे दूंगा, उस लिंक में जाकर आप क्लिक करके सारे डिटेल्स को पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।